दोस्तों, क्या आपके फ़ोन के speaker से बहुत ही कम आवाज़ आता है? पहले जब आपका फ़ोन नया था तो काफ़ी तेज speaker बजता था, लेकिन जैसे ही आपका फ़ोन पुराना हो गया है तो आपके फ़ोन के speaker से जो आवाज़ है वो एकदम कम हो गई है। साथ में जो ईयर पीस होता है यहाँ पर कॉल पर बात करने के लिए, यानी कि ये जो ऊपर वाला speaker होता है, यहाँ से भी अगर आवाज़ कम आता है तो इस video को ना पूरा ज़रूर देखना। इस video के अंदर दोस्तों मैं आपको ऐसे खतरनाक ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने फ़ोन की speaker को फिर से नए जैसा dj जैसा बना सकते हैं। यानी कि दोस्तों एकदम dj जैसा आपके फ़ोन का speaker तेज आवाज़ देने लगेगा। सुनकर दोस्तों आप खुद बोलेंगे, भाई ये तो ऐसा लग रहा है नया नया speaker इसके अंदर फिट हो गया है। इतना कमाल का ट्रिक मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। और यहाँ पर जो कॉल पर बातें करते हैं जिसकी आवाज़ कम हो गई है, उसकी भी दोस्तों आप आवाज़ को बढ़ा पाएंगे इस ट्रिक की मदद से। तो उसके लिए बस आपको करना क्या है, इस video को लाइक करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहना है। तो आइए दोस्तों मैं आपको फ़ोन के उस हिडन ट्रिक के बारे में बता देता हूं, जिसे अगर आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लेंगे ना तो आपके फ़ोन का ये जो नीचे वाला speaker है, साथ में दोस्तों ऊपर वाला जो speaker है, दोनों ही speaker से एकदम तेज आवाज़ आने लगेगा, एकदम dj जैसा, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले अपने फ़ोन का जो मेन सेटिंग है इसे ओपन कर लो, ठीक है। नीचे आएंगे तो अबाउट फ़ोन देखने को मिलेगा, तो अबाउट फ़ोन को आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर एकदम नीचे आएंगे तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन दिया है, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब इसके अंदर दोस्तों बिल्ड नंबर देखने को मिल जाएगा। अगर आपके पास दोस्तों एम आई या फिर Xiaomi का डिवाइस है, Redmi का डिवाइस है, तो यहाँ पर आपको M I U I version देखने को मिलेगा। तो उस पर आपको क्या करना है, सात से आठ बार क्लिक करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, इसी प्रकार से फटाफट आप क्लिक कीजिए, फिर आपके फ़ोन के अंदर एक हिडन सेटिंग जिसे डेवलपर ऑप्शन कहते हैं वो इनेबल हो जाएगा। तो उसे ही दोस्तों आपको सबसे पहले जो है इनेबल करना है, क्योंकि उसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको करना है। तो हमारे फ़ोन के अंदर अब वो इनेबल हो गया है, तो उसे ओपन करने के लिए आपको सिस्टम सेटिंग के अंदर आना है। नीचे की तरफ आपको ये देखने को मिल जाएगा। कई कई फ़ोन में दोस्तों ये बाहर ही यहाँ पर अबाउट फ़ोन के नीचे मिल जाता है, ठीक है। तो ये अलग अलग लोकेशन पर होता है, तो आपको सर्च करना है आपके फ़ोन में ये जो डेवलपर ऑप्शन है कहाँ पर है, ठीक है। तो उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ चले आना है। इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको करना है। वो सेटिंग मैं दोस्तों आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर आपको नीचे की तरफ चले आना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख लीजिए वो सेटिंग मिल चुका है, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। आप यहाँ पर देख लीजिए ये सेटिंग दोस्तों बाय डिफॉल्ट सभी फोन के अंदर बंद होता है। तो इस सेटिंग को दोस्तों आपको क्या करना है, ऑन करना है। इस सेटिंग को ऑन करने का दोस्तों फायदा बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर दोस्तों साफ-साफ लिखा हुआ है, इसे आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। लेकिन साफ शब्दों में मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप इस सेटिंग को यहां से ऑन कर देते हैं तो इससे दोस्तों आपके फ़ोन का जो नीचे वाला speaker है, ऊपर वाला जो speaker है, दोनों की जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो जाता है।
उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर जो अदर डिवाइसेस हैं उसमें कोई भी इशू नहीं आता। यहाँ पर लिखा हुआ है वॉल्यूम इशू, कोई भी मतलब कि वॉल्यूम का इशू नहीं होगा, समझ लो, एकदम क्लियर वॉल्यूम आएगा। तो आपको इसे सबसे पहले यहाँ से इनेबल कर लेना है। तो ये पहला सेटिंग आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है, जिसके बाद आपको यहाँ से जो है बैक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों अब आपको दूसरे नंबर का सेटिंग करना है। दूसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, मेन सेटिंग के अंदर आ जाना है, ठीक है। मेन सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ से नीचे की तरफ आएंगे तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन करके एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो इसे दोस्तों आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आपको एकदम नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ पर सबसे पहले देखने को मिलेगा सुपर ऑडियो, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस सुपर ऑडियो को ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों ये किसी एक पर यहाँ पर सेट मिलेगा, या फिर म्यूजिक पर या गेम पर या फिर मूवीज़ पर। तो इसे दोस्तों आपको हटाकर क्या कर देना है, स्मार्ट पर सेट कर देना है। स्मार्ट पर सेट करने का मतलब ये होगा कि जब भी दोस्तों आप मूवी देखेंगे तो ऑटोमेटिक ये मूवी पर मीन्स कनेक्ट हो जाएगा, और जब आप गेम खेलेंगे तो ऑटोमेटिक गेम वाला साउंड मिलेगा, और जब आप म्यूजिक सुनेंगे तो ऑटोमेटिकली दोस्तों म्यूजिक वाला साउंड मिलेगा, एकदम मतलब कि लाउड, समझ लो। तो इसे आपको हमेशा स्मार्ट पर सेट करके रखना है। ये दूसरा सेटिंग है। अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग नहीं मिलेगा तो उसकी बिल्कुल भी आप टेंशन मत लो। इस वीडियो को लास्ट तक देखो। लास्ट में दोस्तों एक खतरनाक ट्रिक है जो आपके फ़ोन के अंदर अप्लाई होते ही आपके फ़ोन का जो speaker है ना उसे एकदम dj जैसा बना देगा, ठीक है। बस वीडियो को पूरा देखो और जिसके जिसके फ़ोन में सेटिंग मिलेगा उसे सेटिंग को कंप्लीट करते जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। अब यहीं पर दोस्तों तीसरे नंबर का भी सेटिंग दिया हुआ है जो कि है ऑडियो, यहाँ पर आप देख लीजिए सुपर रिजोल्यूशन, तो इसे आपको ओपन करना है। अब यहाँ से दोस्तों आपको क्या करना है, ऑडियो सुपर रिजोल्यूशन को यहाँ से ऑन कर देना है। लेकिन ये फिलहाल के लिए सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पर है। अगर आप यूट्यूब पर मूवी देख रहे हैं या फिर म्यूज़िक सुन रहे हैं तो ऐसे में दोस्तों आपको यहाँ पर सुपर वॉल्यूम का मज़ा मिलने वाला है। पहले दोस्तों यहाँ पर बिफोर और आफ्टर भी दिया हुआ है, मतलब कि आपके फ़ोन का आवाज़ पहले कैसा था इसमें आप सुन लीजिए, और आफ्टर पे क्लिक करेंगे तो बाद में कैसा हो गया वो भी आप सुन सकते हैं। कॉपीराइट के इशू की वजह से मैं यहाँ पर आपको सुना नहीं सकता, नहीं तो दोस्तों आप सुनेंगे तो आपको खुद ही फ़र्क पता चल जाएगा इसे ऑन करने का बेनिफिट क्या है, समझ गए। तो ये तीन सेटिंग यहाँ पर आपने कर लिया। उसके बाद जो फोर्थ नंबर वाला ट्रिक है वो है दोस्तों हमारे ईयरपीस के लिए, यानी कि अगर आप कॉल पर बात कर रहे हैं, बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है, ठीक है, बहुत ही slow आवाज़ आ रहा है, तो ऐसे में आप ये फोर्थ नंबर का ट्रिक अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करेंगे। वो है दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको इसे यहाँ से इनेबल कर देना है। इसे इनेबल करने के बाद दोस्तों ये अंडर थर्टी ईयर्स ओल्ड पर सेट होगा। अगर आपके फ़ोन का ये जो ऊपर वाला speaker है इससे बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है तो इसे दोस्तों आप क्या कर देंगे, अबाउ सिक्सटी ईयर्स ओल्ड, जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए। इस पे सेट करने का मतलब ये है कि अब आपके फ़ोन का ये जो speaker है ऊपर वाला, ये इतना तेज आवाज़ देगा कि जैसे कि आपकी एज जो है ज़्यादा हो गई है, आपको सुनाई कम दे रहा है, इस हिसाब से, समझ लो, मतलब कि एकदम तेज आवाज़ देगा। तो इससे दोस्तों आपको क्लियरली साउंड आएगा, जो भी मतलब कि आप बातें करेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको दबा कर नहीं रखना पड़ेगा कान के पास फ़ोन को, है ना, अच्छे से आपको साउंड क्वालिटी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग को कर लेना है। तो टोटल दोस्तों आपने यहाँ पर चार सेटिंग जो है अप्लाई कर लिया है, ये चार सेटिंग आपको अप्लाई करना है। अब मान लीजिए दोस्तों जो जो सेटिंग यहाँ पर मैंने बताया इसमें से कोई भी सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर नहीं है, या फिर एक दो सेटिंग मिल गया बाकी की सेटिंग नहीं है, तो आप क्या करेंगे? तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। जो मैं पांचवें नंबर का ट्रिक बताने जा रहा हूं उससे बस आपको अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है। तो उस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए ना दोस्तों आपको अपने फ़ोन में ये एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। इसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर परमिशन को अलाउ करना है। इस प्रकार से ये जो है ओपन होता है, एक छोटा सा पॉपअप टाइप का आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें सबसे ऊपर वॉल्यूम मिलेगा और नीचे बूस्ट मिलेगा, ठीक है। तो ये जो वॉल्यूम होता है इसे दोस्तों आप पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर है वो है दोस्तों बूस्ट। आप यहाँ पर देख लीजिए, अब ये जो बूस्ट होता है इसे आपको ना पूरा नहीं बढ़ाना है, याद रखना पूरा नहीं बढ़ाना है। इसे आप क्या करेंगे, पहले पहले दोस्तों आप इसे कम से कम 20 या 25 परसेंट के ऊपर सेट करेंगे, ठीक है। जैसे हमने 25 परसेंट पर सेट कर दिया है तो आपको भी इसे पहले 25 परसेंट पर सेट करना है। उसके बाद अपने फ़ोन का जो speaker है, ये जो speaker है, इससे कोई भी गाना, कोई भी म्यूज़िक आपको बजाना है और देखना है कितना लाउड साउंड आने लग गया है। अगर दोस्तों एकदम मतलब कि पहले जैसा नया जैसा हो गया है तो आपको इसे आगे नहीं बढ़ाना है, लेकिन इसे मतलब कि 25 परसेंट पर करने के बाद भी कम आवाज़ आ रहा है तो ऐसे में आप इसे और ज़्यादा बढ़ाएंगे, चालीस परसेंट कर देंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए चालीस परसेंट हमने कर दिया। इतना पे करने के बाद 99% जितने भी फ़ोन है ना दोस्तों वो एकदम भाई dj जैसा बन जाएंगे, 100% गारंटी के साथ dj जैसा आपके फ़ोन का speaker आवाज़ दे देगा अगर आप इसे 40% कर देंगे। और मैक्स वो लोग करेंगे जिसके फ़ोन में दोस्तों एकदम ही slow aawaj आता है, समझ लो। मैक्स आप इसे जो है 60% तक ही बढ़ा सकते हैं, इससे ऊपर नहीं बढ़ा सकते, समझ लो। तो मैक्स वो लोग करेंगे जिसके फ़ोन का speaker एकदम ही slow aawaj दे रहा है। अगर आपके फ़ोन का speaker मीन्स थोड़ा थोड़ा आवाज़ दे रहा है तो आप इसे जो है 25 करेंगे या फिर 40 करेंगे। उसके बाद जो ये मैक्स है वो सिर्फ वही करेंगे जिनके फ़ोन का speaker एकदम ख़राब हो गया, एकदम slow aawaj दे रहा है, समझ रहे हो। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको ये ट्रिक को अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, जैसा मैंने यहाँ पर आपके सामने लाइव दिखा दिया है। एक बार दोस्तों आप इस पांचों ट्रिक को अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आप खुद देखेंगे आपके फ़ोन के speaker से कितना तेज आवाज़ आएगा, ऊपर वाले speaker से भी और साथ में नीचे वाले speaker से भी। तो अगर आपको दोस्तों यह video पसंद आया तो इस video को like और share करना, साथ ही साथ दोस्तों हमारे चैनल को Subscribe कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।